दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है exams with MS YouTube channel पर। और आज की इस वीडियो में हम करेंगे फिज़िक्स का थोड़ा सा इम्पोर्टेंट वर्क। और आज की इस वीडियो में हम फिज़िक्स के derivation के बारे में हम कुछ तथ्यों को आपके साथ साझा करेंगे और ये बताएँगे कि 2019 में कौन से derivation पूछे गए और आपको किस तरह के derivation करने चाहिए, क्योंकि हमें पता है ढेर सारे derivation हम Physics बारहवीं में करते हैं और उसमें हमारा कंफ्यूजन हो जाता है, हमें पता नहीं चल पाता कि कौन सा derivation इंपॉर्टेंट है और कौन सा इंपॉर्टेंट नहीं है। तो इसी, इसी की वजह से हम ढेर सारे derivation तैयार कर लेते हैं, तो उसमें गड़बड़ हो जाती है, मिक्सिंग हो जाती है, हौच पौच हो जाता है, एक में दूसरा, दूसरे में तीसरा, इस तरह के हमारा मिलावट हो जाती है जिससे हमारा derivation सही नहीं हो पाता। तो आज के इस वीडियो में हम 2019 में जो derivation पूछे गए Physics के उसको कवर करेंगे। इससे आपको केवल एक हिंट मिल जाएगी कि किस तरह के derivation आते हैं और 2020 में भी पूरी उम्मीद है कि इसी तरह के derivation, इससे मिलते जुलते derivation या हो सकता है एक दो derivation इनसे रिपीट भी हो जाएँ। तो शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। इससे पहले अगर सब्सक्राइब आपको करना हो चैनल Exams with MS, इसी तरह के इंपॉर्टेंट वीडियोस, ट्यूटोरियल्स, पुराने क्वेश्चन पेपर, मॉडल पेपर के लिए, तो आप सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो सबसे पहले हमारा derivation जो पूछा गया था वो ये पूछा गया था कि सिद्ध कीजिए, सिद्ध कीजिए कि आवेशित संधारित्र के एकांक आयतन की वैद्युत स्थितिज ऊर्जा half epsilon naught E square होती है, जहाँ प्रतीकों के सामान्य अर्थ हैं। दोस्तों ये तीन नंबर में हमारा derivation पूछा गया था और ये इलेक्ट्रोस्टैटिक्स यानी कि वैद्युत स्थितिकी से पूछा गया था आपका तीन नंबर 2019 में। दूसरा हमारा है, दूसरा हमारा पूछा गया था दोस्तों मैग्नेटिज्म से, जो हमारा चुंबक वाला चैप्टर होता है मैग्नेटिक फिजिक्स, उसमें से पूछा गया था हमारा दूसरा क्वेश्चन या दूसरा derivation, एम्पियर का परिपथीय नियम लिखिए। यहाँ तक तो कोई derivation नहीं पूछा गया। इसके बाद लिखा है कि इसकी सहायता से लंबी धारावाही परिनालिका के केंद्र में उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक यानी कि फॉर्मूला प्राप्त कीजिए। तो ये सेकंड पार्ट में हमारा derivation हमको करना है। तीन नंबर में हमारा ये क्वेश्चन पूछा गया था। तीसरा आता है हमारा दोस्तों ये ऑप्टिक्स का चैप्टर है, यानी कि प्रकाश वाली जो यूनिट है प्रकाशिकी, वहाँ से ये क्वेश्चन उठाया गया है, derivation उठाया गया है कि न्यूनतम विचलन की अवस्था में प्रिज्म के पदार्थ के अपवर्तनांक का व्यंजक प्राप्त कीजिए। न्यूनतम विचलन की अवस्था में प्रिज्म के पदार्थ के अपवर्तनांक का व्यंजक प्राप्त कीजिए। ये भी तीन नंबर का derivation। दोस्तों तीन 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 छः नंबर के, सॉरी नौ नंबर के derivation आपसे पूछे गए और अलग-अलग यूनिट से पूछे गए। जैसा कि आप देख सकते हैं कि पहला आपको मिला है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से, दूसरा मैग्नेटिक्स से और तीसरा ऑप्टिक्स से, यानी कि प्रकाशिकी और चुंबकीय वाला चैप्टर, चुंबक वाला चैप्टर, मैग्नेटिक फिजिक्स, और ये आपका स्थिर वैद्युतिकी से आपका पूछा गया था। यानी आपको ये अलर्ट रहना पड़ेगा कि हर यूनिट से derivation आएगा बड़ा एक, और आपको उस यूनिट के इम्पॉर्टेंट derivation अलग पेज पे आप अच्छे से करके लिखिए। हमें मालूम है आप नोटबुक पे करते हैं, सभी लोग नोटबुक, नोटबुक पर करते हैं, तो उसमें ढेर सारे derivation हमें पता नहीं चल पाता। जो इंपॉर्टेंट हो, जो सबसे ज़्यादा अच्छे derivation हो, उनकी प्रैक्टिस करने के लिए आप उनको अलग पेजेस पर निकाल के रख सकते हैं और उनकी बार बार प्रैक्टिस कर सकते हैं। इससे ये रहेगा कि आपको तैयारी के दौरान जब आपके एग्ज़ाम निकट होंगे, करीब होंगे, तो आपको बहुत ही आसानी होने वाली है। आप उन derivation को बार बार रिवाइज़ कर पाओगे, आप उन derivation को आसानी से हैंडल कर पाओगे और आपको पता रहेगा कि कौन से इंपॉर्टेंट है। हर एक यूनिट पर आपको फोकस करना है। सबसे पहला पॉइंट है कि हर एक यूनिट से इंपॉर्टेंट derivation दो दो या तीन तीन आप निकाल के रखिए। अब व्यंजक यानी कि फॉर्मूले जो 2019 में डायरेक्ट पूछे गए थे, कुछ फॉर्मूले आपके डायरेक्ट पूछ लिए गए थे 2019 में, वो कौन से थे चलिए देखते हैं। तो वो फॉर्मूले हमारे थे देहली आवृत्ति तथा कार्यफलन में संबंध लिखिए। एक नंबर का डायरेक्ट पूछा गया है, केवल आपको फॉर्मूला लिख देना है। देहली आवृत्ति तथा कार्यफलन में संबंध लिखिए। दूसरा हमारा आता है क्वेश्चन, चल कुंडली धारामापी की धारा सुग्राहिता का व्यंजक लिखिए, एक नंबर 2019 में। फिर आता है हमारा ये क्वेश्चन है हमारा विद्युत क्षेत्र के आयाम तथा चुंबकीय क्षेत्र के आयाम में संबंध लिखिए। डेढ़ नंबर का question, one, one one half का क्वेश्चन है, यानी कि डेढ़ मार्क्स का ये क्वेश्चन है और 2019 में ये पूछा गया था। दोस्तों आप फिर यहाँ से देखिए, ये आपका पूछा गया प्रकाश वैद्युत प्रभाव से, ये पूछा गया आपका मैग्नेटिज्म से, और ये पूछा गया आपका वैद्युत क्षेत्र के आयाम यानी कि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स यानी कि वैद्युत स्थितिकी से। एक बार फिर से आप देख लीजिए जो डायरेक्ट पूछे गए हैं व्यंजक जो 2019 में डायरेक्ट पूछ लिए गए थे, देहली आवृत्ति तथा कार्यफलन में संबंध लिखिए। ये दोस्तों प्रकाश वैद्युत प्रभाव आप पढ़ेंगे तो वहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट रिलेशन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। आइंस्टाइन का जो प्रकाश वैद्युत प्रभाव है, ये फॉर्मूला आपको वहाँ पर मिलेगा। मैं चाहता हूँ कि आप इन फॉर्मूलों को अलग कॉपी पर लिखिए और इस पर खुद मेहनत कीजिए। अगर आपको इससे संबंधित वीडियो चाहिए तो हमारे किसी स्पेसिफिक टॉपिक पर वीडियो अगर आपको चाहिए तो हमारे कमेंट बॉक्स में आप बताइए। दूसरा है हमारा चल कुंडली धारामापी की धारा सुग्राहिता का व्यंजक लिखिए। तीसरा है हमारा विद्युत क्षेत्र के आयाम तथा चुंबकीय क्षेत्र के आयाम में संबंध लिखिए।
दोस्तों ये थे हमारे क्वेश्चंस जो कि डायरेक्ट पूछे गए, तो तीन मार्क्स का। आपका मेन पार्ट जो है derivation में कंफ्यूजन रहता है कि कौन से हमें derivation करना चाहिए, तो हम सारी जो इंपॉर्टेंट यूनिट्स हैं हमारी, मैग्नेटिज्म हो गया, ऑप्टिक्स हो गया, प्रकाशिकी और चुंबकीय फिजिक्स, चुंबकीय भौतिकी, इसके बाद आपका स्थिर वैद्युतिकी, इन सबसे आप इंपॉर्टेंट derivation को अलग करते रहिए और उनको एक पेज पर उनके शॉर्ट फॉर्म में, एक derivation का लॉन्ग फॉर्म भी होता है और एक थोड़ा शॉर्ट फॉर्म होता है जिसमें आप थोड़ा कुछ स्टेप्स को गायब कर देते हैं, कुछ स्टेप्स को आप समझते हैं तो उनको आप डायरेक्ट ले लेते हैं ताकि derivation लंबा ना हो। और जब derivation छोटा होगा और आप उसकी बार बार प्रैक्टिस करोगे तो आपको बहुत ही आसानी होने वाली है, बहुत ही आसान रहेगा। तो दोस्तों ये थी हमारी वीडियो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, और इसी तरह के इंपॉर्टेंट वीडियोस, ट्यूटोरियल्स देखने के लिए हमारे चैनल Exams with MS को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching and listening me. पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Thanks for watching and listening and good luck for your future. Thank you and bye bye.